Samosa खाना तो हर किसी को बहुत ही पसंद होता है। जब भी हमारे घर में गेस्ट आए या फिर कोई पार्टी हो तो हम उसमें समोसे को तो ज़रूर शामिल करते हैं। इसीलिए मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ समोसे की बहुत ही बेहतरीन चटपटी सी आलू मसाला बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। जिसको भी खिलाएँगे वो फिर समोसे खाने आपके यहाँ बार बार आएँगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में तेल डालकर गर्म करके उसमें एक टेबलस्पून जीरा, दो से तीन सूखी लाल मिर्च, दो तेज पत्ता डालकर तड़कने देंगे। तड़कने के बाद रफली कट किए हुए प्याज डाल देंगे। हाई फ्लेम पे हमें इसे भूनना है, प्याज को बिल्कुल भी गलाना नहीं है, बस जो उसका कच्चापन है वो निकल जाए वहाँ तक हमें इसे भूनना है। अब हम लोग इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालकर अच्छे से एक मिनट के लिए हाई हीट पे भून लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे ग्रेवी नहीं बनानी है। तो बस हम लोग हाई हीट पे एक से दो मिनट भूनेंगे प्याज को, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। प्याज जब भून जाए उसके बाद हम लोग इसमें बॉइल्ड मैश आलू डालेंगे। आलू को मैंने कम्प्लीटली मैश नहीं किया है, हल्का हल्का रोटलियाँ रहने दी है। देन उसके बाद इसका देख रहे हैं आप, थोड़ा थोड़ा छिलका भी मैंने रहने दिया है, क्योंकि समोसे के अंदर जो आलू का छिलका होता है ना उसका भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद सभी मसालों को डालेंगे। मसालों में मैंने इसमें हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और लास्ट में डालेंगे वन टेबल स्पून आमचूर पाउडर। जी हाँ, बहुत ही अच्छा खट्टा एक टेस्ट आता है। अगर आपके पास नहीं है अवेलेबल तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अगर दोनों में से कुछ नहीं है तो बस हाफ टेबल स्पून नींबू का रस डाल दें, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाएगा।
नींबू डालने
के बाद मैंने इसमें मूंगफली डाली थी। मूंगफली को मैंने हल्का रोस्ट कर लिया था तेल में, उसके बाद डाला है, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। डालकर सबको अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। ये देखिए मसाला, आलू, प्याज सबको कम से कम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे भून लेंगे, तभी उसका टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए मसाला हमारा रेडी हो चुका है, बहुत टेम्पटिंग लग रहा है ना। अब लास्ट में हम अपनी मनपसंद धनिया की पत्ती इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको भी मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा चटपटा सा स्पाइसी तीखा खट्टा मसाला रेडी हो चुका है, आलू मसाला। इसे आप ब्रेड में डालकर भी तलते हैं ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। तो ये हमारा रेडी हो चुका है। अब हम लोग अपना डो रेडी करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक पतीले में हाफ़ कटोरी आटा लिया है मैंने और एक कटोरी मैंने मैदा लिया है। थोड़ा सा मैंने आटा लिया है, कलर बहुत ही अच्छा आता है। जो बाहर रेडी पे भी यूज़ करते हैं उन लोग थोड़ा आटा यूज़ करते हैं, उससे समोसे का जो कलर होता है वो अच्छा आता है। देन उसके बाद स्वाद अनुसार नमक, कलौंजी क्रश करके हाथों पे अजवाइन डाल देंगे। देन उसके बाद लास्ट में मोयम, मोयम के लिए मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। आप चाहे मेल्टेड घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद तीन से चार टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मैदा, आटा और सभी चीज़ों के साथ बिना पानी का पहले मिक्स करेंगे, उसके बाद पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लोग इस तरीके से हाथ में लेके इसको बंद करेंगे और ये इस तरीके से बाइंड हो रही है। It means मोयम का प्रोपोर्शन सही है। तो अब हम लोग इसमें पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मीडियम सॉफ्ट डो रेडी कर लेंगे। यहाँ पे डो को ना ज़्यादा हार्ड करना है और ना ही बिल्कुल सॉफ्ट करना है रोटी की तरह। तो ये हमारा डो रेडी हो चुका है। बस पाँच मिनट इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम लोग इसको एक लोई बनाकर बेल लेंगे। तो ये देखिए हमारा ये बेल के रेडी हो चुका है। यहाँ पे क्या करेंगे, बीच से हम लोग फोल्ड कर लेंगे। ऐसे क्या होगा, जो दोनों samosa रेडी होंगे ना वो सेम साइज़ के हो। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से बीच से फोल्ड कर दिया। Then उसके बाद एक चाकू के हेल्प से बीच से कट कर लेंगे। अब एक शीट हम लोग उठाएँगे। Then उसके बाद पानी मैंने ले लिया है, मसाला ले लिया है। पानी को एजेस पे हम लोग इस तरीके से लगा लेंगे। इसे ऐसे फोल्ड करेंगे। देखिए थोड़ा आप हाथों, हल्के हाथों की मदद से आप इसे प्रेस कर दें इस तरीके से ताकि वो खुले ना। Then उसके बाद हम लोग इसमें अपनी फिलिंग भर लेंगे, टेस्टी टेस्टी से फिलिंग। उसके बाद सेम वापस से एजेस किनारे पे हम लोग पानी लगा लेंगे, हल्के हाथों के से इस तरीके से सील कर लेंगे और ये हमारा समोसे का शेप रेडी हो चुका है।
और इस
मतलब हाफ चीज़ें तो रेडी हो चुकी है।
इसी
तरीके से हम सभी samosa बना लेंगे और उसके बाद हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा रेडी हो चुका है। फ्राई करने के लिए ऑलरेडी मैंने ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। आप चाहें बहुत ज़्यादा आपको घी पसंद है तो आप घी में भी फ्राई कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया। यहाँ पे जो हमारी ऑयल है ना वो बिल्कुल गर्म नहीं हुई, हाई हीट पे हमें इसे नहीं करना है, वरना क्या हो गया आपके समोसे बाहर से तो लाल हो जाएंगे बट अंदर से वो कच्चे रह जाएंगे।
किया है।
तो यहाँ पे मैंने फ्लेम को मीडियम रखा था। डालने के बाद आप फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें और कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए इसे अच्छे से लाल होने दें। तो ये देखिए हमारा samosa ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, लाल हो चुका है। मैंने चम्मच की हेल्प से इसे पलट लिया है। करीबन यहाँ मैंने सभी को छः से सात मिनट के लिए फ्राई कर लिया है और ये अंदर से भी पक चुकी है और बाहर से भी पक चुकी है। अब हम लोग इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। मैंने लास्ट में एक मिनट के लिए हाई फ्लेम करके इसे अच्छे से लाल कर लिया है। अब हम लोग इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और आप इसे किसी भी चटनी के साथ या फिर बहुत लोग छोलों के साथ भी खाते हैं, उसके साथ भी खा सकते हैं। इमली की चटनी, धनिया की चटनी के साथ। यहाँ पे मैं धनिया की चटनी और इमली की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ।
तो ये
हमारा बिल्कुल खास था स्पाइसी चटपटा सा samosa रेडी हो चुका है। वीडियो आपको ज़रा भी यूज़फुल लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को प्रेस करना ना।